Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना।
दोस्तों, प्ले स्टोर पर आने वाली सभी application time to time update होती रहती है और अपडेट होने के साथ साथ उनमें चेंजेस भी होते रहते हैं। और गूगल भी अपने जितने भी प्रोडक्ट है सभी प्रोडक्ट में जो है इम्प्रूवमेंट करता है, ऐसा गूगल कहता है। लेकिन अब ये इम्प्रूवमेंट है या क्या है ये तो आप लोग ही बताओगे, है ना। कमेंट करना आज की इस वीडियो में। Google फाइल का लेटेस्ट अपडेट आया है। सब लोग Google फाइल यूज़ करते हैं, सभी के फ़ोन में Google फाइल होता ही है। जिन लोगों के पास गूगल के फ़ोन है, जिन लोगों के पास स्टॉक एंड्रॉयड है, और जो लोग Google फाइल को जानते हैं पहले से ही, वो लोग Google फाइल को यूज़ करते ही होंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फीचर्स है Google फाइल में और यूज़फुल भी है, एक्सेसिबल भी है। तो Google फाइल का एक नया लेटेस्ट सा अपडेट आया है और अपडेट के बाद कुछ चेंजेस हुए हैं, वही आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो बस इम्प्रूवमेंट हुई है या फिर आ, मतलब क्या हुआ है वो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़रूर सभी के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि जानकारी सब तक पहुंचनी चाहिए और मोटिवेशन भी मिलना चाहिए। तो जानकारी के लिए और मोटिवेशन के लिए वीडियो ज़रूर सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो हम लोग Google फाइल को ओपन करेंगे। सबसे पहले तो प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिएगा Google फाइल को, और अगर अपडेट नहीं किया है तो वाईफाई से कनेक्ट करोगे तो अपने आप हो जाएगा। वैसे हम यहाँ पर फाइल्स को ओपन करेंगे। जिन लोगों का अपडेट हो गया है वो लोग वीडियो को देख सकते हैं, और जो लोग जानते हैं पहले से ही वीडियो को स्किप भी कर सकते हैं। ओपन करेंगे Google फाइल को।
Files. Files. Finding files is now easier. Expanded. Drag handle button.
यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आपको आ रहा होगा।
Finding files is now easier.
Okay,
Try the new smart search using keywords from your PDFs or images.
ठीक है, यहाँ पर न्यू स्मार्ट सर्च आपको देखने के लिए मिलेगा। हालांकि इस पहले इस पर पहले ही वीडियोस बने बनाए चुके हैं हमारे चैनल पर, और जैसे WhatsApp में स्मार्ट सर्च है, है ना, सेटिंग में स्मार्ट सर्च है, इस पर पहले ही वीडियो बना चुके हैं, बस वही फीचर Google फाइल में आया है।
This happens on your device and all your data remains private. You can turn this off anytime in settings.
ठीक ठीक है, कंटिन्यू का बटन मिल रहा है, कंटिन्यू करेंगे हम लोग।
Continue button. Files. Search confirmation. Edit box.
यहाँ पर आप लोगों को भी इसी तरह से जो है दिखाई देगा। सबसे पहले सर्च का बटन है टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे,
Show navigation menu button.
उसके बाद शो नेविगेशन मेन्यू है और सर्च बटन है।
Search button.
ठीक है, ये तीन ही बटन है। बॉटम में जो तीन टैब हुआ करते थे, क्लीन, ब्राउज और किसी के पास शेयर तो किसी के पास नियर बाय शेयर, ये ऑप्शन हुआ करते थे। अब वो आपको यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलेंगे, यहाँ पर वो सारे ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है। अब जैसे आप सर्च करोगे तो यहाँ पर सीधे recent file,
Recent categories collections storage
ठीक है, रिसेंट का बटन आ रहा है, मतलब बटन क्या, ये एक हेडिंग है, है ना। अब यहाँ पर जो रिसेंट जो आपकी कैटेगरीज होगी, जो इसने बताया यहाँ पर फोटो, वीडियोस, ऑडियो कलेक्शन जो भी है सारा आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यानी कि बाय डिफ़ॉल्ट जो ब्राउज वाला टैब था उस पर बाय डिफ़ॉल्ट सेट हो गया, टैब सारे हट गए हैं। अब यहाँ पर <clears throat> अब आपको सारी चीज़ें कहाँ मिलेगी वही हम आगे देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ यहाँ पर सारी चीज़ें हैं वो हम बता देते हैं।
What, WhatsApp, what, with, WhatsApp, backup, download, images, video, audio, apps, show, collect, favorite, internal, drive.
अब जैसे आप सारी कैटेगरी को एक्सप्लोर करते जाओगे, सारी कैटेगरीज है, इंटरनल स्टोरेज, ड्राइव, ये भी आपको यहीं पर मिल जाता है, और बस अदर स्टोरेज।
Recent, categories, collections, storage devices.
आप लोगों ने सुना होगा यहाँ पर क्या हुआ, हम लोग बॉटम में गए स्वाइप करते करते, देखिए
Recent, categories.
एक्सप्लोर बाय टच से यहाँ पर आपको अब चीज़ें नहीं मिलेगी। पहली चीज़ तो ये, आप एक्सप्लोर बाय टच से किसी भी चीज़ को ढूंढ लोगे वो डिफ़िकल्ट हो जाएगा, आपको स्वाइप करते ही चीज़ों को ढूंढना है। तो ये इम्प्रूवमेंट है या क्या है गूगल की तरफ से, या हमें पता नहीं, कमेंट करिएगा, आप लोग बताइएगा हमें। ठीक है, यहाँ पर स्वाइप करते हुए आपको जाना है।
Recent, sc- what, document, app, show, favorite, and, drop.
ठीक है, हम लोग स्वाइप करते हुए जाएंगे।
Recent, categories, collections, storage devices.
फिर से आप लोगों ने देखा हम लोग पूरा स्वाइप कर रहे हैं, लेकिन शो नेविगेशन और सर्च ये बटन सिर्फ हमें एक ही बार मिला। अब वो क्यों एक बार मिला? क्योंकि वो स्क्रॉल होकर ऊपर की ओर चला गया, वो स्क्रीन पर दिखाई ही नहीं दे रहा है। अब वो स्क्रीन पर दिखाई इसलिए नहीं दे रहा है क्योंकि हमें स्क्रॉल करके ऊपर की ओर मतलब जो बॉटम में जो चीज़ें हैं उन तक पहुंच गए, है ना। ये देखिए इंटरनल स्टोरेज, ड्राइव, है ना।
Favorites, and internal storage, drive.
उसके बाद स्वाइप करेंगे, कुछ नहीं है, है ना। अब शो नेविगेशन डोर आना चाहिए, जो कि नहीं आ रहा है।
Recent, categories, collections, storage devices.
सीधा हम हेडिंग पर पहुंच रहे हैं रिसेंट वाली। लेकिन अगर हमें शो नेविगेशन डोर पे जाना है तो रिसेंट के बाद हम लोग लेफ्ट में स्वाइप करेंगे, देखते हैं सर्च और शो नेविगेशन डोर, दो बार आपको स्वाइप करना पड़ेगा लेफ्ट में, तब जाके आपका ये जो ऑप्शन है वो विजिबल होंगे।
Show navigation menu button.
यानी कि पहले ऐसा हुआ करता था, <clears throat> आप कितना भी स्क्रॉल कर लो तो जो नेविगेशन मेन्यू जो था वो बॉटम टॉप लेफ्ट कॉर्नर में एज इट इज़ होता था। आप कितना भी स्क्रॉल कर लो, नीचे का जो पेज है, मतलब बीच का जो पेज है, वो स्क्रॉल डाउन या स्क्रॉल अप होता था, मेन्यू वहीं पर होता था। लेकिन अब ऐसा होता है कि मेन्यू भी स्क्रॉल स्क्रॉल अप हो जाता है, स्क्रीन से हाइड हो जाता है। तो इससे होता ही है कि जो जो शो नेविगेशन डोर का बटन है वो आता नहीं, मतलब होता वहीं पर है, आप एक्सप्लोर बाय टच से उस मेन्यू पर पहुंच सकते हो, है ना, होता वहीं पर है, लेकिन स्वाइप कंट्रोल में नहीं आता।
Recent, cat show navigation menu.
ठीक है, तो जो लोग पहले तो यहाँ पर दोनों भी चीज़ें जो है अच्छे से काम नहीं करती। यहाँ पर जो है आप नॉर्मल मिडल में टच करोगे तो आपको सीधे रिसेंट वाला ही बटन मिलेगा।
Recent, cat.
पहले ऐसा तो था कैटेगरीज वगैरह सब मिल जाती थी ईजिली, लेकिन आपको मिडल में फिंगर रख के स्क्रॉल करना है फिंगर को बिना उठाए, तब जाके चीज़ें आपको मिलेगी एक्सप्लोर बाय टच से।
Recent, categories, collections, with recent, categories, collections, storage devices. Recent.
ठीक है, और अगर शो नेविगेशन डोर मेन्यू बिना स्वाइप किए हुए चाहिए तो लेफ्ट साइड में है, है ना, लेकिन ये स्वाइपिंग कंट्रोल में नहीं आता।
Show navigation.
यानी कि अगर कैटेगरी चाहिए तो वो स्वाइप करके लेना है आपको, और अगर शो नेविगेशन ड्रॉर चाहिए तो स्वाइप एक्सप्लोर बाय टच से आप सीधे लेफ्ट में स्वाइप कर सकते हो, है ना। हाँ, अगर आप दो फिंगर से स्वाइप अप या स्वाइप डाउन करके अगर कर रहे हो तो आपको इजीली मिल जाएगा। यानी कि कुछ ऑप्शन जो है ढूंढना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया बेसिक यूजर्स के लिए। अब एडवांस यूजर तो इजीली ढूंढ ढूंढ पाएंगे, है ना।
Backups.
जो हम लेकिन हमारे जो बेसिक यूजर है वो क्या करेंगे, नॉर्मल ऐसे बस स्वाइप करेंगे, स्वाइप कंट्रोल में उनको वो ऑप्शन मिलना चाहिए, है ना।
Documents and other. Videos. App. Drive. Drive. Recent.
ये देखिए आप बस स्वाइप करते रहोगे, शो नेविगेशन ड्रॉर आपको मिलेगा ही नहीं, है ना।
Screen recorder. Videos.
हाँ, लेकिन जब आप रिसेंट पे आते हो और फिर लेफ्ट में स्वाइप करोगे तो मिलेगा स्वाइप कंट्रोल से, है ना। स्वाइप कंट्रोल से शो नेविगेशन ड्रॉर मिलेगा। लेकिन अगर आप डायरेक्ट शो नेविगेशन ड्रॉर आपको चाहिए तो वो लेफ्ट साइड में आपको बॉटम पे ही मिल जाता है, ठीक है।
Screen recorder. Vid. Recent. Screen recorder. Vid.
ये इजीली इजीली आपको बॉटम में ही मिल जाता है, टॉप में ही मिल जाता है, लेफ्ट साइड में आप इजीली जो है उसको एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है।
Microsoft Launcher. Files. Videos.
अब ये तो हो गया, जो हमारा टैब है वो हट गए। अब हम लोग ये देखेंगे कि बाकी के सारे टैब वो जो चीज़ें थी वो कहाँ गई। तो शो नेविगेशन डोर में चलेंगे,
Show navigation. Met files. Clean. Zero be saved.
यहाँ पर आपको क्लीन का टैब सामने ही मिल रहा है, है ना। जो क्लीन वाला टैब पहले बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में हुआ करता था, अब शो नेविगेशन डोर में है। तो यहाँ पे आप क्लीन वाली जो चीज़ें थी वो यहाँ से एक्सप्लोर कर सकते हो। आगे सेटिंग एकदम सेम है जैसे पहले थी, ट्रैश है, सेटिंग है, तो इसमें कोई चेंजेस नहीं है, वो एज इट इज़ है।
Trash. Settings.
अब नियर बाय शेयर कहाँ गया, तो नियर बाय शेयर का कॉन्सेप्ट ये है, पहले पहले की तरह है एज इट इज़. पहले नियर बाय शेयर हर जगह पे मिलता था और अलग से टैब भी मिलता था सेंड और रिसीव का। तो रिसीव की तो ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि आ, सबसे पहले हम सेंड वाला फंडा देखेंगे, उसके बाद रिसीव वाला फंडा देखेंगे। तो हम लोग कुछ चीज़ यहाँ पर देख लेते हैं, वीडियोज़ में चलते हैं।
Search con. Recent. Down. Videos. Downloads. Videos. Videos.
अब यहाँ पर ये
How to track. Vid. How to translate him. Screen recorder. Screen recorder. Tw- videos.
ये कल की एक वीडियो है, इसको हम सिंपल जो है शेयर पे क्लिक करेंगे।
Screen recorder. One selected six. Move to track. Share button.
यहाँ पर
Send five. One Z. Send I. Print. But cast. Nearby share.
नियर बाय शेयर का ऑप्शन आपको यही तो यहाँ पर तो मिल ही जाता है, पहले से था, तो सेंड टॉप इजीली कर सकते हो किसी भी फाइल को, ठीक है। अब बात आती है रिसीव करने की। तो रिसीव करने के लिए सिंपल आपको करना क्या है, आपके फ़ोन में नियर बाय शेयर आपको ऑन कर लेना है।
Clear file selection.
अब नियर बाय शेयर कैसे ऑन करोगे, आपके फ़ोन में क्विक सेटिंग खोलना है आपको, ठीक है।
Notification. System UI plugin.
क्विक सेटिंग खोलोगे तो यहाँ पर आपको नियर बाय शेयर का ऑप्शन मिल जाता है,
Page two of two. Selected. Location. Detected. Select. Selected. Dolby Atmos. Selected. Nearby share.
है ना। यहाँ पर देखिए नियर बाय शेयर मिल रहा है क्विक सेटिंग में, तो नियर बाय शेयर को सिंपल ऑन कर लेना है और आपके फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन कर लेना है। जैसे आप ब्लूटूथ ऑन करोगे, नियर बाय शेयर ऑन करोगे, तो अब मान लीजिए दूसरे डिवाइस से कोई आपको डेटा शेयर कर रहा है तो उनको आपका डिवाइस विजिबल होगा। जैसे वो आपके डिवाइस के नाम पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर पॉपअप आ जाएगा आपकी स्क्रीन पर और आप रिसीव कर पाओगे। यानी कि रिसीव करने में कोई परेशानी नहीं है, इजीली आप रिसीव कर सकते हो। तो ये कुछ चेंजेस है गूगल फाइल के। आप लोग कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे, इम्प्रूवमेंट है या थोड़ा सा मतलब शॉर्टकट किया गया है चीज़ों को, तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके जो है बताइएगा। और गूगल जो है किस तरह से जो है चेंजेस कर रहा है, कैसे जो है इम्प्रूवमेंट कर रहा है हम लोगों के लिए, ये भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। बाकी वीडियो ज़रूर आप लोग आप लोगों को अगर पसंद आया हो तो ज़रूर सभी के साथ शेयर कीजिए, लाइक करिए। और जो लोग हमारे ग्रुप्स में जुड़ना चाहते हैं, Telegram WhatsApp group about page में है, आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए अलग से ग्रुप बनाए गए तो वो भी वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। Tech assistant for blind dot com पर विजिट ज़रूर करिएगा आप लोग। और अगर आप नए हो चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं था Jitu Raj, मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।